So very good evening and a very very warm welcome to all the beautiful aspirants. आप सभी खूबसूरत लोगों का फिर से बहुत बहुत स्वागत है lawex बाय smartkeeda के प्लेटफॉर्म पे, जहां हम रोजाना CLAT एग्जाम को का टारगेट करते हुए इंपॉर्टेंट न्यूज को डिस्कस करते हैं। सो, काफी दिनों से हमारी क्लासेस यूट्यूब वाली नहीं चल पा रही थी, है ना, कुछ फैमिली हेल्थ प्रॉब्लम्स हो गए थे, uh, जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी इंटीमेट किया था, ठीक है। सो, अब से जो है वो आपकी क्लासेस रेगुलर बेसिस पे हमेशा की तरह चलेगी, जहां पे हम रोजाना दो इंपॉर्टेंट न्यूज को डिस्कस करेंगे। Got my point? Also बहुत जल्द, अभी तो हम रिकॉर्डेड क्लासेस देखते हैं, मैं पहले रिकॉर्ड कर लेता हूं एंड देन ये क्लास को पब्लिश किया जाता है इन अ प्रीमियर फॉर्म, ठीक है। But from first May, first of May 2024 हम लोग क्लासेस लाइव बेसिस पे देखेंगे, जहां पे आप अपने डाउट्स भी पूछ सकते हो और वहां ऑन द स्पॉट आपके डाउट्स को रिजॉल्व करने की कोशिश भी की जाएगी, ठीक है। सो ये एक इंफॉर्मेशन था जो आपको प्रोवाइड करना था। बढ़ते हैं the very first news of today's session की तरफ। The very first news of today's session आपके सामने ये रहा। क्या कह रहा है क्वेश्चन आपसे, न्यूज आपसे कह रहा है कि the first batch of 64 Indian workers from Haryana and Uttar Pradesh leave from Israel. Sir ये इजराइल और इजराइल क्यों जा रहे हैं 64 workers from Haryana and Uttar Pradesh, है ना, यही तो न्यूज है। तो आइए डेप्थ में जानते हैं कि what is the reason behind, है ना, कि ये, अ, जो वर्कर्स हैं ये इजराइल क्यों जा रहे हैं हरियाणा एंड उत्तर प्रदेश से। सो न्यूज को डिस्कस करते हैं। द, uh, न्यूज क्या है? The first batch of Indian construction workers, है ना, इससे ये पता चला कि ये जो वर्कर्स हैं ये कंस्ट्रक्शन वर्कर्स है, leaving for jobs during the conflict in Israel left on 2 April 2024. So these workers, कितने workers? 64 workers. 64 workers ये ऑलरेडी इजराइल के लिए निकल चुके हैं, है ना, इजराइल के लिए निकल चुके हैं, ठीक है, पहुंच भी गए हैं, ठीक है। ये किस टाइप के वर्कर्स हैं? तो याद रखना ये कंस्ट्रक्शन वर्कर्स है, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स है। तो हो ना हो ये इजराइल के अंदर कुछ कंस्ट्रक्ट किया जा रहा होगा और जहां पे इनकी जरूरत होगी। सो 64 construction workers from Haryana and Uttar Pradesh ये इजराइल के लिए निकल चुके हैं ऑन 2 अप्रैल 2024। बट इजराइल में तो इजराइल और, अ, हमास के बीच में वॉर चल रहा है, तो क्या जरूरत पड़ी इन वर्कर्स को वहां जाने की, उन सभी बातों को डिस्कस करेंगे। It was flagged off by Israeli ambassador Naor Gilon and government officials. तो यहाँ पे 64 वर्कर्स इजराइल के लिए निकले ऑन 2 अप्रैल 2024 और उनको भेजने का काम, जो फ्लैग ऑफ करने का काम, हरी झंडी दिखाने का काम किसने किया है? तो इजराइल के एम्बेसडर इंडिया में, जिनका नाम है Naor Gilon. Is that clear?
अब workers left on request of Israeli government. So Israeli government ने इंडियन गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट किया था इन 2023 कि हमें कंस्ट्रक्शन वर्कर्स की जरूरत है और इसी वजह से वर्कर्स वहां पे जा रहे हैं। So the Israeli government has made an urgent request for construction workers in November 2023. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu has had discussed expediting the process with Prime Minister Narendra Modi in December. So on November 2023, on November 2023, Israel का एक डिमांड आता है इंडिया से कि भैया, इंडिया से डिमांड आता है कि आप लोग अपने यहाँ के कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को हमारे यहाँ पे भेजिए क्योंकि हमें बहुत ज्यादा जरूरत है कंस्ट्रक्शन वर्कर्स की। इसके बाद, अ, इजराइल के prime minister Benjamin Netanyahu, uh, Netanyahu and India के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के बीच में इससे रिलेटेड जो बातें होती है वो दिसंबर में कंक्लूड होती है, ठीक है। अब ये इंडियन वर्कर्स जा क्यों रहे हैं, ठीक है। Before the Israel Hamas conflict the supply of such workers to Israel came from Palestine. देखिए पैलेस्टीन, पैलेस्टीन ठीक है एक कंट्री है, इसकी भी कैपिटल क्या है, जेरूसलम। इसकी कैपिटल क्या है, जेरूसलम। ऑल्सो इजराइल की कैपिटल क्या है, इजराइल की भी कैपिटल क्या है, Jerusalem. So Israel and Palestine के बीच में बहुत अच्छा नहीं बनता है। बट अब तक क्या होता था, अब तक पैलेस्टीन से लोग जाते थे, पैलेस्टीन से कंस्ट्रक्शन वर्कर्स जाते थे इजराइल के अंदर, जो कंस्ट्रक्शन हो रहे होते, जो भी कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है वहां पे कंस्ट्रक्शन वर्कर्स की जरूरत पड़ती है, तो जो भी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हुआ करते थे वो पहले पैलेस्टीन से इजराइल जाया करते थे, ठीक है। किससे पहले की बात कर रहे हैं हम, हमास इजराइल के वॉर से पहले की बात कर रहे हैं। But after the terrorist attack carried out by Hamas on October 7, 2023, Palestinian workers began to be viewed with suspicion. अब देखिए क्या हुआ, होता क्या है कि पहले पैलेस्टीन से कंस्ट्रक्शन वर्कर्स जाया करते थे इजराइल के अंदर, बट जब अक्टूबर 2023 में इजराइल के ऊपर हमास का अटैक होता है, इसके बाद पैलेस्टीन के लोगों को, पैलेस्टीन के लोगों को बहुत ही ज्यादा सस्पिशियस नजर से देखा जा रहा है इजराइल के अंदर, and due to which Israel ने पैलेस्टीन के जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स थे उनको आने से मना कर दिया, उनको काम देने से मना कर दिया। The country faced a massive labor shortage and due to which country को एक मैसिव लेबर शॉर्टेज का, <clears throat> शॉर्टेज का देखना पड़ा, क्योंकि उन्होंने पैलेस्टीनियंस कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को बैन कर दिया और उनको बहुत ज्यादा लॉसेस भी होने लगे, है ना। कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए आपको वर्कर्स चाहिए और जो वर्कर्स जहां से आ रहे थे वहां से आपने वर्कर्स मंगाना बंद कर दिया, तो आपको वर्कर्स कहीं से ना कहीं से तो मंगाने पड़ेंगे क्योंकि आपको लॉस होगा। तो इसीलिए इंडिया से, <clears throat> इंडिया से इजराइल के अंदर वर्कर्स जो है वो भेजे जा रहे हैं।
In this context, on the request of Israeli government, a decision has been taken to send construction workers from India. तो ये एक बैकग्राउंड है। क्या बैकग्राउंड है? सो इजराइल हमास के वॉर से पहले, यानी कि अक्टूबर से पहले, इजराइल के अंदर बहुत सारे ऐसे कंस्ट्रक्शन वर्कर्स थे जो कि पैलेस्टीन से एम्प्लॉयड, पैलेस्टीन से थे, है ना। After the attack on October 2023, Israel ने पैलेस्टीन के वर्कर्स को अपने यहाँ पे आना बैन कर दिया, बोला कि भैया नहीं, है ना, हमें डर है कि आप लोग हमास के साथ मिले हुए, हमें डर है कि आप लोग हमारे यहाँ पे अटैक कर सकते हो, जिसकी वजह से उन वर्कर्स को रोक दिया गया। और उसके बाद इंडिया से ये डिमांड किया गया ऑन नवंबर 2023 एंड उसके ऊपर एक मीटिंग होती है ऑन दिसंबर 2023 कि भैया हम कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को भेजेंगे इजराइल के अंदर। अब plan to send a total of 10,000 workers. देखिए, आप एक साथ 10,000 वर्कर्स को तो नहीं भेज सकते हो, ठीक है, तो आपको कुछ स्लॉट्स में भेजने पड़ेंगे। So initially we are sending 64 construction workers और धीरे-धीरे ये कंस्ट्रक्शन वर्कर्स की तादाद बढ़ती चली जाएगी and a total of 10,000 construction workers को हम भेजने वाले हैं। So the first group of 64 workers was recruited during a massive drive in Haryana and Uttar Pradesh over the past few months. They are part of an expected 10,000 strong workforce that will be sent to Israel in the next few weeks, of which there will be flights almost every day by Air India and even chartered flights. तो यहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स जाएँगे उनके लिए रेगुलर बेसिस पे फ्लाइट्स का अरेंजमेंट है, चार्टर्ड प्लेन्स का अरेंजमेंट है। A total of 10,000 construction workers को यहाँ पे भेजा जाना है। This information was said by the National Skill Development Council in a presentation at the farewell ceremony organized by the Israeli Embassy. So यहाँ पे एक farewell ceremony को organize किया गया था by the Israeli Embassy in India. किसके लिए? तो ये 64 कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए जो 2 अप्रैल 2024 को इजराइल के लिए रवाना हो चुके हैं। अब कंस्ट्रक्शन वर्कर्स जा रहे हैं तो उनको कुछ फैसिलिटीज मिलेगी, एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स मिलेगा, सैलरीज के अलावा क्या-क्या चीजें बेनिफिट्स, क्या-क्या बेनिफिट्स मिलने वाली है उसे भी discuss. As per the framework agreement and implementation protocol signed with Israel, Indian workers will be treated equally with respect to labor rights as a Israeli citizen. तो ऐसा नहीं है कि हम जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स भेज रहे हैं उनके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन होने वाला है, उनको वैसे ही ट्रीट किया जाएगा जैसे इजरायली सिटीजन्स को ट्रीट किया जाता है जो कि कंस्ट्रक्शन के लाइन में होते हैं, है ना। देखो इजराइल के अंदर भी तो कुछ कंस्ट्रक्शन वर्कर्स होंगे, तो उनको जितनी सैलरी मिलेगी उतनी सैलरी इनको मिलेगी, जितना उनका अधिकार होगा उतना ही अधिकार इनको भी मिलने वाला है। Indian workers will be provided with reasonable housing, उनको एक हाउसिंग प्रॉपर रहने का ठिकाना दिया जाएगा।
मेडिकल इंश्योरेंस प्रोवाइड की जाएगी and also relevant social security coverage as well as fixed wages and benefits. तो यहाँ पे फिक्स्ड वेजेस होने वाला है, हाउसिंग फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड की जाएगी, मेडिकल इंश्योरेंस भी प्रोवाइड किया जाएगा एंड ऑल्सो आपके साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। According to the agreement, this workers will have to stay in Israel for a minimum of 1 year and a maximum of 5 years. So यहाँ पे देखिए टेन्योर है, 10,000 वर्कर्स भेजे जाएँगे जिसमें से कुछ एक साल रहेंगे, कुछ 2 साल, कुछ 1.5 साल, कोई दो ढाई साल, कोई 3 साल, कोई 4 साल, मैक्सिमम 5 साल आप इजराइल के अंदर रहने वाले हो, ठीक है। Also they will be getting a salary of 1,35,000, ठीक है, in Indian currency they will be getting 1,35,000 as fixed salary per month, ठीक है। 219 workers selected from Haryana. देखिए यहाँ पे देखिए टोटल 10,000 वर्कर्स है बट 64 भेजे गए हैं और भी वर्कर्स का सिलेक्शन हो रहा है। तो आप बोलेंगे सर सिलेक्शन क्यों हो रहा है, हमारे पास क्या बहुत सारे कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं? बिल्कुल है, बहुत ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है इंडिया के अंदर एंड बहुत ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट होने की वजह से लेट्स से 10,000 लोगों की डिमांड है। इजराइल ने बोला मुझे 10,000 कंस्ट्रक्शन वर्कर्स की जरूरत है। अब ये जो 10,000 कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं इनको बहुत अच्छी सैलरी मिल रही है, लगभग 1,35,000 की सैलरी, रहना फ्री मिल रहा है, मेडिकल इंश्योरेंस मिल रहा है, तो ये सारी फैसिलिटीज मिल रही है। तो कोई भी चाहेगा, हर एक एम्प्लॉयड बंदा चाहेगा कि भैया इन 10,000 में उसका भी नाम हो, है ना। लेट्स से 1 लाख लोगों ने बोला कि भैया मुझे भी जाना है, तो भैया भेजना तो 10,000 लोग ही है। तो ये उसी तरीके से हो गया जिस तरीके से आपका CLAT एग्जाम है कि भैया वैकेंसी इतनी है, फॉर्म ज्यादा भरे गए हैं, तो आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, आपके पास सर्टन, अ, स्किल्स होने चाहिए, उन स्किल्स के बेसिस में आपको 1 लाख में से 10,000 लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा। तो two thou-, 219 लोगों को यहाँ पे हरियाणा से सेलेक्ट किया गया। Last year the Haryana government had invited applications for 10,000 post from people willing to work in Israel. 8199 workers applied for this. Of these, 1909 workers were selected. Later during the skill test, only 219 workers were selected. देखिए क्या हुआ, हरियाणा के अंदर काफी ज्यादा आपको बेरोजगारी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे 10,000 एप्लीकेशन, अ, 10,000 एप्लीकेशंस को यहाँ पे इनवाइट किए गए थे। 10,000 एप्लीकेशंस में से लोगों ने कितने, कितने लोगों ने फॉर्म भरा, तो 8199 लोगों ने यहाँ पे फॉर्म भरा, ठीक है। इनमें से, अ, 1909 वर्कर्स को यहाँ पे सेलेक्ट किया गया। उसके बाद स्किल टेस्ट हुआ, तो स्किल टेस्ट में 219 वर्कर्स को सेलेक्ट किया गया जो कि इजराइल जाएँगे अलग-अलग स्लॉट्स के अंदर।
There are opposition to sending Indian workers to Israel. अब बहुत लोग इसका अपोज कर रहे हैं कि भैया क्यों आप इजराइल के अंदर अपने वर्कर्स को भेज रहे हैं, इजराइल ऑलरेडी वॉर में है, हमास के साथ इजराइल का लगातार वॉर चल रहा है, लगातार अटैक्स की खबरें आती हैं, तो आप क्यों उनकी जान को जोखिम में रख रहे हो। ऑल्सो पहले क्या हुआ करता था कि पैलेस्टीन से वर्कर्स जाते थे इजराइल के अंदर, अब इजराइल ने पैलेस्टीन के कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को यहाँ पे बैन कर दिया है, तो इनका रोजगार खत्म हो गया। और इस वजह से बहुत सारे, अ, जो, अ, सोशल, अ, इंस्टीट्यूशंस है वो अपोज कर रही है कि आपको नहीं भेजना चाहिए, ये बहुत ही ज्यादा अनएथिकल है, है ना, ये बहुत ही ज्यादा अनएथिकल भी है। In which areas will the workers work? अब ये वर्कर्स किन एरियाज में काम करेंगे? मैंने बताया कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं तो ऑब्वियसली कंस्ट्रक्शन के फील्ड में काम करेंगे। So, the Indian Skill Development Agency had received a demand of 10,000 construction workers from Israeli Employment Agency PIBA on November 15, 2023. These workers will be employed in the following different work areas. तो देखो आप आ, कितने कितने वर्कर्स कहाँ कहाँ पे जाएँगे। देखो टोटल 10,000 वर्कर्स होंगे, ठीक है। सो यहाँ पे 3,000 फॉर फॉर्म वर्क, 3,000 वर्कर्स आयरन बेंडिंग के लिए, 3,000 वर्कर्स, अ, वेल्डिंग के लिए इस्तेमाल किए जाएँगे, 2,000 वर्कर्स यहाँ पे प्लास्टरिंग के लिए, 2,000 वर्कर्स जो है, अ, सेरेमिक टाइलिंग के लिए इस्तेमाल किए जाएँगे। तो ये टोटल कितना हो गया, 9,000, 9,000, 11,000 एंड ये टोटल 13,000 है, है ना। इतने लोगों की डिमांड है, बट एप्लीकेशंस कितने की है, 10,000 एप्लीकेशंस है। सो हो सकता है ये बढ़ना, बढ़ जाए। After efficiency test conducted in two states, Haryana and Uttar Pradesh, 9727 workers were found eligible. He is being offered a contract to travel to Israel. So 10,000 में से 9,727 लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया गया, उनकी प्रॉपर स्किल टेस्ट हुई है और उनके स्किल टेस्ट के आधार पर उनको सेलेक्ट करके यहाँ पे भेजा जा रहा है। Out of this, the first batch of 64 people left. With this, an estimated 1500 Indians will leave for work in Israel in April. ठीक है, सो 64 लोग ऑलरेडी जो है वो लीव कर चुके हैं। सो पहला न्यूज हमारा ये था कि इजराइल ने नवंबर 2023 में इंडियन गवर्नमेंट से ये डिमांड किया था कि हमें क्या चाहिए, हमें कंस्ट्रक्शन वर्कर्स चाहिए। कंस्ट्रक्शन वर्कर्स क्यों चाहिए? क्योंकि इससे पहले पैलेस्टीन से वो वर्कर्स इंपोर्ट करते थे, पैलेस्टीन के वर्कर्स इजराइल में जाके काम करते थे, but due to Israel Hamas war which started on October 2023, Palestine के लोगों को यहाँ पे सस्पिशन के नजर से देखा जाने लगा, जिसके बाद इनको बैन किया जाता है। इंडिया से डिमांड रखी जाती है कि हमें 10,000 वर्कर्स की जरूरत है जो कि अलग-अलग फील्ड्स में हमें चाहिए। ठीक है, इन वर्कर्स को बहुत सारी चीजें मिलने वाली है। Apart from the salary they will be getting one lakh thirty two thirty five thousand of salary. Also they will be getting medical insurance, है ना, and they will be treated as of Israeli citizen. जैसे इजराइल सिटीजन्स को ट्रीट किया जाता है वैसे ही इनको विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन ट्रीट किया जाएगा। ठीक है, अब अपने अगले न्यूज की तरफ आते हैं। अगला न्यूज आपके सामने क्या है, आरबीआई से रिलेटेड है। व्हाट इज आरबीआई, पहले इसे हम समझते हैं। देखिए, सभी कंट्रीज के अंदर एक सेंट्रल बैंक होता है, एक ऐसा बैंक जो कि सभी बैंकों को रेगुलेट करता है। सिर्फ एक बैंक तो होता ही नहीं किसी कंट्री में, हर कंट्री में आपको बहुत सारे बैंक्स देखने को मिलेंगे। कुछ बैंक्स प्राइवेटली ओन्ड होंगे, कुछ बैंक्स गवर्नमेंट के अंडर होंगे। सो इन्हें हम private sector bank and public sector bank में क्लासिफाई करते हैं। बट इन बैंकों के लिए रूल्स कौन बनाएगा? सो देखिए, इंडिया के अंदर भी आपको एक सेंट्रल बैंक देखने को मिलेगा, सेंट्रल बैंक देखने को मिलेगा, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम कहते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जिसे हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहते हैं, या इसी को हम बैंकर्स ऑफ ऑल बैंक भी कहते हैं, है ना, इसी को हम बैंकर्स ऑफ ऑल बैंक भी कहते हैं, सभी बैंकों का bank, bankers of all bank भी कहते हैं, या इसी को हम एपेक्स बैंक ऑफ इंडिया भी कहते हैं, एपेक्स बैंक ऑफ इंडिया भी कहते हैं, या इसी को हम सेंट्रल बैंक भी कहते हैं। गॉट इट? ये जो सेंट्रल बैंक है इसे स्टैब्लिश किया जाता है ऑन 1 अप्रैल 1935। On 1 April 1935 the central bank which we call as RBI इसे स्टैब्लिश किया जाता है। ठीक है, इसके पहले गवर्नर थे, first governor of RBI was O Smith. क्योंकि इसको स्टैब्लिश किया जाता है ड्यूरिंग द ब्रिटिश एरा, तो इसके हेड कौन थे उस समय? ओ स्मिथ थे। इसके पहले इंडियन गवर्नर कौन थे? फर्स्ट इंडियन गवर्नर कौन थे? So the first Indian governor of RBI was C D Deshmukh, C D Deshmukh. Also exam के पॉइंट ऑफ व्यू से एक और बात आपको याद रखनी जरूरी है कि ये जो 1 अप्रैल 1935 को, 1935 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को स्टैब्लिश किया गया था, उससे पहले एक कमिटी को स्टैब्लिश किया गया था, उससे क-, पहले एक कमिटी को फॉर्म किया गया था, जिस कमिटी के रिकमेंडेशन से, जिस कमिटी के रिकमेंडेशन से आरबीआई को स्टैब्लिश किया गया। इस कमिटी ने अपना रिकमेंडेशन 1926 में दिया। इस कमिटी का नाम था हिल्टन यंग कमिटी। इस कमिटी का नाम था हिल्टन यंग कमिटी, या फिर कहीं-कहीं आपको रॉयल कमिटी भी लिखा होगा, रॉयल कमिटी।
अब मैंने आपको बताया कि हर देश में बहुत सारे बैंक्स होते हैं, बैंक्स बहुत सारे होते हैं, तो उनको रेगुलेट करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, है ना। उनके लिए सेट ऑफ रूल्स बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। इंडिया के अंदर ये काम किसका है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है, ठीक है। प्रेजेंट अगर मैं गवर्नर की बात करूं, the present governor of RBI, of RBI ये कौन होने वाले हैं? जो कि आरबीआई के ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर भी हैं, ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर भी हैं, ये है शक्तिकांता दास, ये है शक्तिकांता दास, ठीक है। अब central bank which is RBI, है ना, ये क्या करता है? ये इन्फ्लेशन को भी कंट्रोल करता है, ये महँगाई को भी कंट्रोल करता है। और महँगाई को, को कंट्रोल करने के लिए इसके पास कुछ मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स हैं, कुछ मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स हैं। इस मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स की मदद से ये इन्फ्लेशन को कंट्रोल करता है। जैसे कौन-कौन से मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स है इसके पास? सो जैसे इसके पास है सीआरआर, सीआरआर यानी कि cash reserve ratio, cash reserve ratio, इसको बढ़ा के घटा के इन्फ्लेशन को कंट्रोल करता है। दूसरा है एसएलआर, स्टैट्यूटरी लिक्विड रेशियो। तीसरा है बैंक रेट, बैंक रेट, है ना। चौथा है रेपो रेट, रेपो रेट। पांचवा है reverse repo rate, reverse repo rate. छठवां है open market operations, open market operations, है ना। सो ऐसे कुछ क्या है टूल्स है किसके पास? आरबीआई के पास, जिससे वो इन्फ्लेशन को रेगुलेट करता है। तो इन्फ्लेशन को रेगुलेट करने के लिए क्या सीआरआर को हम कभी भी बढ़ा सकते हैं, कभी भी घटा सकते हैं? ऐसा नहीं है। इसके लिए प्रॉपर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की एक मीटिंग होती है, मॉनेटरी पॉलिसी की कमेटी की एक मीटिंग होती है, कमेटी की एक मीटिंग होती है। इस मीटिंग को लीड करते हैं आरबीआई के गवर्नर, आरबीआई के गवर्नर, और वो है Shaktikanta Das, Shaktikanta Das. Is that clear? So Shaktikanta Das monetary policy committee को लीड करते हैं, जहाँ पे ये डिसाइड होता है कि सीआरआर क्या होगा, एसएलआर क्या होगा, बैंक रेट क्या होगा, repo rate, reverse repo rate, open market operations के क्या रेट होंगे, ये डिसाइड यहाँ पे किया जाता है। ये पूरा आज का न्यूज है, उसे डिटेल में पढ़ेंगे। सो, यहाँ पे RBI monetary policy repo rate to remain steady for seventh time. So यहाँ पे देखिए आरबीआई के पिछले साल की जितनी भी मीटिंग्स हुई थी उसमें आरबीआई ने जो रेपो रेट था, जो रेपो रेट था, रेपो रेट था उसको 6.5% रखा था और अभी भी for the seventh time, for the seventh time repo rate को 6.5% ही रखा गया है। अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि सर व्हाट इज रेपो रेट? तो यहाँ पे आपको याद रखना है repo rate is the rate, repo rate is the rate at which, at which bank gets loan, bank gets loan from the RBI. RBI से जिस रेट पे बैंकों को लोन मिलता है उसी रेट को हम रेपो रेट कहते हैं। बैंक रेट क्या होता है? The rate at which you get loan. आपको लोन मिल रहा है 10% पर एनम, 8% पर एनम, 12% पर एनम, ये सब कुछ डिपेंड होता है रेपो रेट के ऊपर। लेट्स से फॉर एग्जांपल, समझते हैं, लेट्स से एक होता है रिवर्स रेपो रेट, इसे भी समझ लेते हैं। रिवर्स रेपो रेट का मतलब होता है the rate at which Reserve Bank of India, Reserve Bank of India है ना, बैंकों की एक्सेस कैश को अपने आप लेता है। बैंक के पास जब बहुत ज्यादा कैश हो जाता है तो बैंक अपने एक्सेस कैश को आरबीआई के पास जमा करा देता है और उसके बदले उसे कुछ इंटरेस्ट मिलता है। इसी को हम रिवर्स रेपो रेट कहते हैं, ठीक है। उसमें भी कुछ इंटरेस्ट दिया जाता है। तो एक है रिवर्स रेपो रेट, एक है रेपो रेट और एक होता है बैंक रेट, ठीक है। बैंक रेट मैंने आपको क्या बताया, bank rate is the rate at which, इसे अच्छे से समझते हैं, रुको। एक होता है रिवर्स रेपो रेट, ठीक है, एक होता है रेपो रेट और एक होता है बैंक रेट, ठीक है, ठीक है। लेट्स से आपको कार खरीदनी है, तो आप कार खरीदोगे, पैसे नहीं है आपके पास तो आप लोन लोगे। क्या लोन सस्ता होगा तब लोगे कार या लोन महँगा होगा तब लोगे कार? अरे सर कैसे बात कर रहे हो, लोन जब सस्ता होगा, इंटरेस्ट जब सस्ता होगा तभी खरीदूँगा कार, ऐसे क्यों खरीदूँगा मैं? सो यहाँ पे देखिए बैंक रेट क्या होता है। लेट्स से एक बंदा है, लेट्स से मेरा नाम शुभम है, शुभम एक प्यारा सा बंदा है, ये गया बैंक के पास, इसने बोला गुरुजी बाबूजी मुझे लोन चाहिए, तो बोला ठीक है ले लीजिए लोन, सर इंटरेस्ट कितना होगा? तो लेट्स से इसने 100 रुपया का लोन लिया, 100 रुपया का लोन लिया, इसने बोला इंटरेस्ट है भाई 10%, तो यहाँ पे 10% का इंटरेस्ट है, यानी कि टोटल जो अमाउंट है ये 110% हो गया, यानी कि आपने 10% का यहाँ पे लेट्स से 10% का इंटरेस्ट है, ठीक है। अगर आप 100 रुपए दोगे तो आपको 110 रुपए देना पड़ेगा, 10%। अच्छा ठीक है। बैंक रेट में तो भैया यहाँ पे इंडिविजुअल होगा, इंडिविजुअल के लिए है, ये है बैंक के लिए और ये है आरबीआई के लिए, ठीक है। अब उसके बाद बैंक गया आरबीआई के पास, ये गया तो 10% बोला, ये गया भैया आरबीआई के पास कि बाबूजी हमें पैसा चाहिए, आप अपने आप को सेंट्रल बैंक कहते हो, मुझे पैसा चाहिए, तो इसने बोला ले भाई पकड़, 8% पे पकड़, ठीक है। उसके बाद बैंक के पास बहुत पैसा था, इसने बोला गुरुजी आप कुछ पैसा अपने पास रख लो, उसके बदले कुछ इंटरेस्ट देख लो, तो इसने बोला मैं दूँगा 5%। तो हमेशा याद रखना कि रिवर्स रेपो रेट सबसे कम होगा, उसके बाद रेपो रेट बड़ा होगा, उसके बाद बैंक रेट बड़ा होगा, ठीक। अब मान लीजिए इन्फ्लेशन है, महँगाई है, ठीक, उसको कंट्रोल करना है, तो कंट्रोल कैसे करोगे? फ्लो ऑफ मनी को कंट्रोल करना है तो कंट्रोल कैसे करोगे? तो जो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है वो क्या करेगी, वो रेपो रेट को बढ़ा देगी। तो यहाँ पे रेपो रेट कितना था, 8% था, लेट्स से इसको नौ, इसको 10% कर दिया गया। तो बैंक जब आरबीआई से पैसा ले रही है तो अब उसको 10% देने पड़ रहे हैं, यानी कि 10 रुपए देने पड़ रहे हैं, यानी कि पहले से 2 रुपए फालतू देने पड़ रहे हैं। तो बैंक को भी तो कुछ कमाना है, तो बैंक जब आपको पैसा देगी तो ये 10% में देगी नहीं, ये भी कुछ कमाएगी, लेट्स से 12 रुपए में देगी। तो भैया पहले जब आप लोन ले रहे थे तो 100 रुपए के बदले आपको 110 रुपए देना पड़ रहा था, अब 100 रुपए के बदले आपको 112 रुपए देने वाले, तो ये भैया लोन महँगा हो गया। तो ऐसे केसेस में बहुत कम चांसेस ऐसे होंगे जहाँ पे आप लोन लोगे। तो इस तरीके से मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है वो रेपो रेट को फ्लक्चुएट करके, बैंक रेट को फ्लक्चुएट करके, है ना, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है। सो यहाँ पे लगातार सेवेंथ टाइम ऐसा हुआ है कि रेपो रेट को 6.5% पे रखा गया है। Is that clear? आइए समझते हैं फिर आगे। So the RBI Monetary Policy Committee has decided by majority five is to one. So यहाँ पे देखिए वोट्स होता है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में, फिलहाल 6 मेंबर्स देखने को मिलेंगे जिसको लीड कर रहे हैं शक्तिकांता दास, ठीक है। और यहाँ पे डिसीजन लेने के लिए क्या होता है, वोटिंग होता है। तो वोट हुआ है फाइव इज टू वन में, जिसमें 5 लोगों ने, 5 लोगों ने क्या बोला है, 5 मेंबर्स ने बोला है कि रेपो रेट को हमें, रेपो रेट को 6.5% ही रखना है, 6.5% ही रखना है। एक ने बोला है भैया इसको चेंज करने की जरूरत है, तो भैया मेजॉरिटी विंस। सो यहाँ पे मेजॉरिटी ने 5-1 बोला है to keep policy rates unchanged. Governor Shaktikanta Das announce on April 5, he also Also that core inflation has declined steadily. Core inflation जो है ये घटा है। It is the first bi-monthly monetary policy of 24-25. So 2024 का ये पहला मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग थी जहां पे रेपो रेट को सेम रखा गया। The Reserve Bank of India governor also announced MSF and bank rate to continue to be at 6.75%. So मैंने आपको बताया कि बैंक रेट हमेशा रेपो रेट से ज्यादा होगा, है ना। तो बैंक रेट 6.75% है, रेपो रेट 6.5% है, 50% है, तो आप देखो ज्यादा है क्योंकि बैंकों को भी कुछ कमाना है। The Reserve Bank of India governor has kept the policy rate unchanged at 6.5%, ठीक है। अब रेपो रेट आर एस अंडर, तो यहां पे देखिए क्या-क्या चीजें चेंज की गई है, क्या-क्या चीजें अनचेंज की गई है। तो कोई भी चीजें यहां पे चेंज नहीं किया गया है, जैसे रेपो रेट 6.5% अनचेंज्ड है। स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी एसडीएफ क्या होता है ये भी हम समझेंगे थोड़ी देर बाद, 6.25% है। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट 6.75% है जो कि अनचेंज्ड है। बैंक रेट 6.75% है। फिक्स रिवर्स रेपो रेट जो कि मैंने आपको बताया दैट इज 3.5, 3.35%। सीआरआर यानी कि cash reserve ratio, cash reserve ratio ये भी अनचेंज्ड है विच इज 4.50%। स्टैट्यूटरी लिक्विड रेशियो, स्टैट्यूटरी लिक्विड रेशियो ये भी सेम है, है ना। लिक्विड रेशियो ये भी आपका अनचेंज्ड रहा है, ये बात भी इस पर्टिकुलर मीटिंग में डिसाइड की गई। अब, अ, डिसीजंस क्या-क्या है देखिए। सो सीपीआई इन्फ्लेशन क्वार्टर वन में कितना था, 4.9% था। क्वार्टर टू में इन्फ्लेशन देखो कम हुआ है, इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई। क्वार्टर थ्री में देखो फिर से बढ़ गया है एंड क्वार्टर फोर में ये फिर से कम हो गया। सो इन्फ्लेशन जो है CPI inflation, consumer price index inflation जो है लगातार बढ़ता गिरता देखने को मिलेगा, है ना। क्वार्टर थ्री के कंपैरिजन में क्वार्टर फोर में ये घटा है। नेट एफपीआई इनफ्लोज कितना है, 41.6 बिलियन है, है ना, compared with outflow in financial year 22 and financial year 23 set the set by the RBI governor. RBI will permit use of third party UPI apps for making UPI payment from PPI wallets. तो यहाँ पे देखिए थर्ड पार्टी यूपीआई एप्स को यहाँ पे, अ, परमिट दिया गया है। RBI will introduce mobile application to operate in retail direct portal for retail investor. Total flow of resources to the commercial sector was 31.2 lakh crore in financial year 2024. So ये की डिसीजंस हैं जो कि आरबीआई ने लिए हैं in the monetary policy committee. Real GDP growth projected at 7%. तो यहाँ पे देखिए जो रियल जीडीपी ग्रोथ है यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी कि इंडिया कितनी दर से कितनी परसेंटेज से आगे बढ़ने वाली है, दैट इज 7% फॉर द फाइनेंशियल ईयर 24-25। क्वार्टर वन में देखिए हम 7.41% से आगे बढ़ेंगे, क्वार्टर टू में 6.9% से आगे बढ़ेंगे एंड क्वार्टर थ्री एंड फोर में इंडिया का रफ्तार ग्रोथ का 7% होने वाला है।
The meeting of RBI six member panel are expected at as follows. As I told you, ठीक है कि इस बार सातवां मीटिंग था, लगातार पिछले साल से छह मीटिंग हुए थे, इस साल का ये पहला मीटिंग था। तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग्स होती रहती है टू कंट्रोल द इन्फ्लेशन। तो आने वाले टाइम पे जो मीटिंग्स है वो किस किस तारीख को होने वाली है ये भी यहाँ पे दिया गया है, जिसे नेक्स्ट मीटिंग जून में होने वाला है, उसके बाद अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर एंड फेब 2025 को मीटिंग होने वाला है। अब कौन-कौन मेंबर्स थे किसके, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के। So as I told you यहाँ पे जो डिसीजन लिया गया है फाइव रेशियो वन का डिसीजन है, यानी कि पाँच लोगों ने एक तरफ वोट किया है, एक लोग ने दूसरी तरफ वोट किया है, टोटल सिक्स मेंबर्स है। तो यहाँ पे आ, गवर्नर मौजूद थे, सिक्स मेंबर्स की टीम यहाँ पे गवर्नर मौजूद थे जिन्होंने लीड किया है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को। उसके बाद माइकल देवा देबाब्रता पात्रा जो कि डिप्यूटी गवर्नर है, Rajiv Ranjan, professor Ashima Goyal, professor Jayant R Verma and doctor Shashanka Bhide, है ना, ये मेंबर्स हो जाएँगे किसके, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के, जो कि मौजूद थे। RBI repo rate instrument of monetary policy, तो यहाँ पे देखिए जो हमने पढ़ा था कि रेपो रेट कितना है, रिवर्स रेपो रेट कितना है, सीआरआर क्या है, एसएलआर क्या है, इनको भी डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए। तो रेपो रेट क्या है? The interest rate at which Reserve Bank provide liquidity under the liquidity adjustment facility to all LAF participant against the collateral of government and other approved security. So यहाँ पे जितने भी बैंक्स हैं उनको जब लोन दिया जाता है, ठीक है, जिस रेट पे लोन दिया जाता है अगेंस्ट सम कोलैटरल, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं repo rate. Standing deposit facility rate क्या है? The rate at which the Reserve Bank of India accept uncollateral deposit on an overnight basis. तो एक दिन के लिए, है ना, जब आप अनकोलैटरल डिपॉजिट को एक्सेप्ट करते हो तो इसको यहाँ पे एसडीएफ रेट कहा जाता है। उसके बाद मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी क्या होता है? The penal rate at which bank can borrow on an overnight basis from the Reserve Bank by dipping into their statutory liquid ratio. So यहाँ पे एसएलआर के इस्तेमाल करके जब आप ओवरनाइट, मतलब कोई एक बैंक ओवरनाइट पैसा उधार लेता है आरबीआई से, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एमएसएफ रेट बोलते हैं। एलएफ क्या होता है? LAF refers to the Reserve Bank operation through which it inject absorb liquidity into from the banking system. तो यहाँ पे देखिए बैंकिंग सिस्टम में बहुत ज्यादा पैसा है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या कर लेता है, पैसों को एब्जॉर्ब कर लेता है, लिक्विडिटी को कम कर देता है, या कम पैसा है तो पैसों को डाल देता है ताकि फ्लो बरकरार रहे। तो इसको हम क्या बोलते हैं, एलएफ बोलते हैं। लैफ कॉरिडोर भी एक होता है। The LAF corridor has the marginal standing facility rate as its upper bound and the standing deposit facility rate as the lower bound with the policy repo rate in the middle of corridor.
मैन लिक्विडिटी मैनेजमेंट टूल भी आपको देखने को मिलेगी। 14 day term repo reverse repo rate auction operation at a variable rate conducted to coincide with the cash reserve ratio maintenance cycle is the main liquidity management tool for managing frictional liquidity requirement. तो frictional liquidity, liquidity, uh, requirement के लिए main liquidity management tool होता है। Fine tuning operations, the main liquidity operation is supported by fine tuning operation overnight longer tenor to tide over any un-, unanticipated liquidity changes during the reserve maintenance period. In addition, the Reserve Bank conduct if needed longer term auction for more than 14 days. Reserve, uh, reverse repo rate आप समझ गए जो मैंने आपको बताया, बैंक रेट आपको पता है। Cash reserve ratio, the average daily balance that a bank is required to maintain with the Reserve Bank of India. So, uh, एक, uh, <clears throat> पर्टिकुलर अमाउंट बैंक को, uh, अपने पास, सॉरी, uh, आरबीआई के पास जो है वो जमा करके रखना पड़ता है, ठीक है, तो उसे हम, uh, कैश रिजर्व रेशियो बोलते हैं। एसएलआर होता है every bank shall maintain in India asset the value of which shall not be less than such percentage of total of its demand and time liabilities. तो यहाँ पे भी देखो, अ, मेंटेनेंस करना पड़ता है कुछ अमाउंट को इन इंडिया एसेट, ठीक है। ओपन मार्केट ऑपरेशंस मैंने आपको बताया, this include outright purchase sale of government security, जहाँ पे गवर्नमेंट सिक्योरिटी को खरीदा बेचा जाता है और उससे भी इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जाता है, ठीक है। सो ये आपका न्यूज था सेकंड, जहाँ पे हमने देखा कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने 5-1 के रेशियो में ये डिसाइड किया है फॉर द सेवेंथ टाइम कि हम रेपो रेट को अनचेंज्ड रखेंगे। रेपो रेट भी अनचेंज्ड है, बैंक रेट भी अनचेंज्ड है, सीआरआर, एसएलआर सब कुछ यहाँ पे अनचेंज्ड देखने को मिला है, ठीक है। So that's all for today, मिलते हैं कल दो और इंपॉर्टेंट न्यूज के साथ। तब तक के लिए मैं शिवम सिंह अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।